गाइज काफी लोगा प्रॉब्लम आता है कि क्या आमना सर्वर चेंज करने के बाद टायर जो है वो रिस्टार्ट होगा या नहीं देखो मैं आपको पूरा एक्स्प्रेंड करूंगा पूरा दो मिनिट का वीडियो है छोटा सा वीडियो में आपको एक्स्प्रेंड करूंग पिर को का तो क्या आप यहां पर भॉंच हो गया नहीं वह सब में आपको बता हुए में अपनी आप एक का डी मैं आच चुबाऊंद या इस एक शर्वर और तो कर दो एश्यार से मैं अब यांप यहांप यूरोप सर्वर यांपी किसी भी सर्वर में स्विच्छ करने वाला ओन जाइस मेरा आप विकां या पर रेंग जोयाना वह यांपे सिल्वर है टो इस में आप अभी यहांप सर्वर चेंज करूंगा सर्वर्टेंग करने के बाद याँ यहाँ पर मैने ओकी बटन दा बाद यह और मेरा यह पर पूरा 14 देज्ट के लिए मिया अब सर्वर्ट जेंज नहीं कर पाऊंगा 14 देज तक मैंने यह पर यूरॉप सर्वर रहने वाला है दो गाई आपको यहाँ पर सबसे पहले चीज़ क्विसन वाता देता हों कि आप यां पर डिफेंट सर्वर में आ सेकते या लास में पताऊंगा कैसे और टायार लॉक होगा या नहीं रीस्टाट होगा या नहीं तो कैसे अब में आप एश्यार्य में आओना ओगा बताओंगा देख़। मेरे यापे आपि का में आइडिया नसीडीर ट्रॉस्ट उससे अगर में आपको याप इनवेट इनवाइड बेजो गाझा में करेंडी आप एश्यार्य में पछॉट्ट जाहूंगा याफिंपर वॉर्ड वोगेरा कुछ भी रिस्टार्ट नहीं होने वाला लेकिन फिर भी मैं आपको यहां पर प्रूफ दूंगा 14 डेस के बाद अभी मेरा सिलवर टायर में 14 डेस के बाद चेक करूंगा मेरा यहां पर सर्वर वगेरा चेंज वाया नहीं मोच प्रबाबली नहीं होना चाहिए क्यो